हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे ब्रोचिंग कटिंग ओपरेशन में प्रियोग होने वाले ब्रोच कटिंग टूल के बारे में ब्रोच कटिंग टूल ये एक प्रकार से लोंग मल्टीपल टूथ कटिंग टूल है जिसमें अगर आप देखें, successfully इसमें deeper cut होते हैं अगर आप इस diagram को देखें, यह जो diagram आपको दिखाया गया है इस diagram में यह pool brooch है अब हम देखेंगे कि इस particular pool brooch में क्या-क्या elements हैं क्या-क्या parts हैं और उनके क्या-क्या function होते हैं सबसे पहले नाम देख लेते हैं यह जो part है इसको हम pool end बोलते हैं यहां से यहां जो part है इसको हम front pilot कहते हैं और यहां पर जो इस पर teeth बने होते हैं उसको तीन टाइप से categorize किया गया है सबसे पहले roughing teeth होता है जिसकी लंबाई सबसे ज़्यादा होती है उसके बाद semi-finish teeth होता है जिसकी लंबाई दोनों से कम होती है और finishing teeth की जो लंबाई है वो इन तीनों में दूसरे नंबर पर आती है और उसके बाद है rear pilot और follow rest grip यह होते हैं अगर हम देखें जो roughing teeth है और semi-finish teeth है यह दोनो cutting teeth की category में आते हैं और जो finishing teeth है वो finishing के लिए प्रयोग होते है starting point से लेकर हम देखें front pilot तक की जो लंबाई है वो sank length कहलाती है और उसके बाद overall length हमारी starting end से जो final end है वहाँ तक की जो लंबाई है वो overall length कहलाती है अगर हम बात करें सबसे पहले pool end की बात करते हैं pool end ये pool brooch पर बना होता है जिस पे अगर हम बात करें एक प्रकार से sank बना होता है और brooching machine का जो puller head होता है उसमें इस part को held करते हैं ताकि हम properly उसकी क्या है रिजिडिटी आजाए tool के अंदर उसको held करके ये वो part है इसके बाद आता है front pilot front pilot का का काम होता है कि जो brooch हम यूज़ करते हैं उसकी properly alignment की जाए correct axial alignment की जाए tool की starting hole के साथ में और जो internal pool brooch अगर हम यूज़ करें उसमें जो pool end है और जो front end होता है वो pass करते हैं एक starting hole से starting hole में एक hole बनाया जाता है starting hole वहाँ से वो pass करते हैं और उसके बाद जो pool end है उसको lock कर दिया जाता है जो pool head होता है brooching machine का उसके साथ उसके बाद आता है roughing teeth और हम बात करें semi finishing teeth इन दोनों teeth का का काम होता है work piece से material को remove करना और जो roughing teeth होते हैं उनकी जो अगर आपने teeth को देखें वो थोड़े stepped होते हैं और heavy cut provide करते हैं और इनके साथ ही cheap breaker भी लगे होते हैं जो round tool होता है अगर हम देखें उसमें cheap breaker लगे होते हैं cheap breaker का का काम होता है हम जो cheap packing होती है या फिर cheap removal है उसको असानी से किया जासके और जो cheap breaker होते हैं वो parallel होते हैं tool axis के और जो semi-finish teeth होते हैं ये follow करते हैं roughing teeth को बट इनका प्रियोग किया जाता है light cut के लिए heavy cut के लिए roughing teeth होते हैं और semi-finish teeth light cut के लिए इसका प्रियोग करते हैं उसके बाद आता है finishing teeth finishing teeth का मतलब होता है कि जो hole हमें बनाना है जो key way बनाना है या फिर spline बनानी है उसका sizing करना मतलब कि ये same size के होते हैं जो size हमें हमारे work piece पे चाहिए तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि जो finishing teeth है ये first sizing tooth cut metal को tooth cut करते हैं ठेक है और जो finishing operation है उसको भी करते हैं बिना किसी metal removing के तो finishing के लिए इनका ज्यादा तर प्रयोग किया जाता है उसके बाद आता है rear pilot और follow rest grip इसका काम होता है कि tool की alignment को maintain करना जब हमारा जो finish teeth है वो work piece के hole से pass कर जाए उस दोरान भी tool alignment को maintain करके रखना या कह सकते हैं कि broach को sport करना और operation के बाद क्या होता है कि जब operation हमारा complete हो जाता है तो यही वो part होता है जिसको हम फिर से pull back करते हैं ताकि हमारा जो broach है वो starting position में आ जाए अगर हम round tool की बात करते हैं तो round tool के case में क्या होता है कि जो rear pilot का जो diameter होता है वो finishing teeth के diameter से कम रहता है अब मैं बात करता हूँ कि जो किस-किस type के broach होते हैं कौन-कौन से type के broaches होते हैं उसको अलग-अलग तरह से categorize किया जाता है कि आप किस type का operation कर रहे हैं तो उसके अधार पे internal broach होगा, external broach होगा, आपका method क्या है operation का जैसे या pull broach हो सकता है या फिर push broach होगा type of construction के अधार पे आप बता सकते हैं solid है, built up है, inserted tooth हितियादी function के अधार पे आप बता सकते हैं जिसमें surface tool broach हो सकता है, keyway broach हो सकता है, round hole broach हो सकता है, इतियादी और यह जो cutting tool है, किस material के बने होते हैं, अगर हम बात करें, ज्यादा तर जितने भी broaches होते हैं, वो 1841HSS मतलब कि high speed steel के बने होते हैं, 1841 का मतलब होते हैं कि इसमें 18% tungsten होता है, 4% chromium होता है, और 1% इसमें vanadium होता है, तो HSS high speed steel के बने होते हैं, production work, heavy duty work किया, फिर जहां हमें surface finishing के requirement होते हैं, वहाँ इसका प्रियोग करते हैं, carbides के भी बने होते हैं, carbides के वहाँ बने होते हैं, जब हम automotive field में हमें cast iron को broach करना है, तो carbides से बने जो broach tool हैं, उसका प्रियोग करते हैं, अगर हमें light work करना है, तो light work के लिए high carbon steel के broaches बने होते हैं, तो हम दोस्तों आपके साथ discuss किया कि जो broaching cutting operation होता है, उसमें जो हम broach cutting tool का use करते हैं, उसके क्या-क्या elements हैं, क्या-क्या parts हैं, उनका क्या काम है, वो किस material के बने होते हैं, और कैसे आप उसको categorize कर सकते हैं, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आप इ आपका दिन सुब रहे,